अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा लखनवी स्टू चिकन का। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्ट्यू बनाते हैं आज का। चलिए चलिए सबसे पहले ड्राई मसाला बना लेते हैं। एक फ्राई पैन के अंदर एक छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा डाल दीजिए, एक छोटी डंडी दालचीनी की, एक बड़ी इलायची, और यहाँ पर मैंने तीन हरी इलायची को थोड़ा सा तोड़ दिया है हाथों की मदद से, और तीन लौंग डाल दीजिए, एक छोटा चाय का चम्मच काली मिर्च साबुत वाली डाल दीजिए, और दो छोटे चाय के चम्मच साबुत धनिया जो आते हैं वो डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए, आप चाहें तो मीडियम भी रख सकते हैं, और इसे बार बार चलाते हुए तब तक फ्राई करें, रोस्ट करें ये मसालों को जब तक इनमें से एक एरोमेटिक खुशबू निकलना शुरू नहीं हो जाती। बट जस्ट लगे कि भून गए हल्के से और खुशबू निकलने लगी है, चूल्हे को कर दीजिए बंद और एक प्लेट में निकाल लीजिए। जब ठंडा हो जाए तो इसे मिक्सर जार के अंदर डालकर बिना पानी डाले बहुत अच्छा इस कदर दरदरा सा पीसिएगा, एकदम बारीक मत पीसिएगा, इसे साइड पर रख दीजिए। वो मसाले को मैंने साइड पर रख दिया। ये बारह कली लहसुन की है और दो इंच अदरक का टुकड़ा है। इसे यही सेम मिक्सर जार के अंदर डालकर बिना पानी डाल के इस तरीके से दरदरा पीस कर इसे भी साइड पर रख दीजिए। अब एक कढ़ाई के अंदर तेल डाल दीजिए। तेल अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और इसमें मैं यहाँ दो सूखी हुई लाल मिर्च डाल देती हूँ और इसे तेल के अंदर तड़तड़ा जाने दीजिए। जब तड़तड़ा जाए तो 250 ग्राम बारीक कटी हुई प्याज यानी कि छुंदा प्याज डाल दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। आपने तब तक फ्राई करना है जब तक लाइट पिंकिश नहीं हो जाती प्याज, तब तक फ्राई कीजिए। इसी के दरमियान में मैं फिर से दो सूखी हुई लाल मिर्च डाल रही हूँ और एक तेज पत्ता, एक डंडी दालचीनी की। इसके साथ साथ समझिए ना मैं डाल रही हूँ तीन चार हरी इलायची, छः सात लौंग, छः सात काली मिर्च और एक बादियान का टुकड़ा भी डाल दीजिए। चलिए जब प्याज कच्ची पक्की हो जाए और पिंकिश हो जाए तो हमने जो दरदरा पीस कर रखा है लहसुन और अदरक को, उसे भी डालकर फास्ट आंच पर बार बार चलाते हुए एक दो मिनट तक लहसुन और अदरक को फ्राई कर लीजिए। जब एक दो मिनट हो जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ चिकन। तकरीबन चिकन एक किलो तक की चिकन है, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के नितारने के लिए छन्नी के ऊपर मैंने साइड पर रख दिया था। ये सारी एक किलो तक की चिकन मैं डाल देती हूँ और इसे चलाते रहिए और चूल्हा आप मीडियम कर सकते हैं इस समय और इसे बार बार चलाते हुए तकरीबन तीन चार मिनट तक ये चिकन को फ्राई कर लें इस तेल के अंदर। एक छोटा चाय का चम्मच नमक भी डाल दीजिए, बहुत अच्छे से मिक्स कर दीजिए और चार पाँच मिनट हो जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ वन फोर्थ कप पानी चलाकर ये जो मिक्सर जार था उसके अंदर डालकर इसमें डाल दीजिए और इसे भी डालकर एक उबाल आ जाने दीजिए। जब एक उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके डालकर इसे दस मिनट तक दम पर पकने दीजिए। जब दस मिनट हो जाए तो ये देखिए दस मिनट हो चुकी है।
अब यहाँ पर वो जो साइड पर हमने मसाला दरदरा पीस कर रखा है वो डाल दीजिए और वो डालकर भी इसे एक बार चला लीजिए। सूखा मसाला डालने के बाद, चलाने के बाद इसे स्लो आंच पर ढक दीजिए और ढक कर तकरीबन छः सात मिनट तक पकने दीजिए इसी तरीके से दम पर। तकरीबन सात मिनट हो चुके हैं, मैंने खोल लिया है, एक बार चला लेती हूँ। अब इसमें दही डाल दीजिए, ढाई सौ ग्राम दही, ना ही ठंडी ना ही गर्म, रूम टेम्परेचर पे है वो दही डाल देती हूँ। और हाँ, चूल्हा पहले मीडियम या फास्ट आंच कर दीजिए। और ये आप खट्टी दही भी डाल सकते हैं, बट मैंने नॉर्मल ही डाली है, खट्टी नहीं है। और इसे बार बार चलाते हुए फास्ट आंच या मीडियम आंच पर भून लीजिए दही डालने के बाद तकरीबन दो मिनट तक। एक दो मिनट हो जाए, चूल्हे को स्लो आंच करके इसे ढक कर दस मिनट तक दम पर पकने दीजिए। अच्छा, नमक चेक कर लीजिए, अगर कम लगे तो आप डाल सकते हैं। मैंने फिर से आपने देखा दो सूखी हुई लाल मिर्च डाली है। मैं बार बार दो दो करके डाल रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि बहुत ज़्यादा स्पाइस ना हो जाए, गर्मी का टाइम है ना, इसके लिए मैं बीच बीच में डाल रही हूँ। आप चाहें तो एक ही समय छः सात स्टार्ट में डाल सकते हैं सूखी लाल मिर्च। अब दस मिनट इसे पकने दीजिए। चलिए दस मिनट हो चुके हैं, चिकन चेक कर लीजिए, मेरी परफेक्टली गल चुकी है। अगर आपकी गली ना हो तो दो पाँच मिनट और रख सकते हैं। अब इसमें खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा Hyderabadi Chicken Stew. मज़ेदार सा है। आप इसे रोटी, पराठा, फुल्का, बटर नान, रुमाली रोटी किसी के भी साथ सर्व कीजिए। वैसे ये इनमें से कुछ रेसिपीज़ मैंने मेरे चैनल पर अपलोड की है, लिंक्स आपके लिए मैं सारे डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल देती हूँ, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। सूखी लाल मिर्च आपने देखा मैं दो दो करके डाल रही थी, अब आप मेरी तरह भी डाल सकते हैं स्पाइस चेक कर करके, या फिर आप स्टार्ट में ही सात आठ डाल दीजिए सूखी लाल मिर्च लाल वाली। अब ये टोटली आपके ऊपर है कि स्पाइस आप आपके हिसाब से एडजस्ट कीजिएगा। और सबसे बेस्ट टेस्ट के लिए ना नींबू निचोड़ कर खाइएगा, बड़ा मज़ा आएगा। आ, और हाँ, आप चाहें तो दही है ना खट्टी वाली ले सकते हैं तो बढ़िया सा टेस्ट आएगा, नहीं तो नींबू तो है ही, उसे निचोड़ कर खाइए मज़े से।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।